नमस्कार साथियों, NewsClick में हम आपका स्वागत करते हैं। कुछ संघर्ष ऐसे होते हैं जो संघर्ष की अंतहीन कथा लिखते हैं। यमन का संघर्ष भी ऐसा है जिस पर दुनिया की नज़र नहीं जाती। उसी पर बातचीत करने के लिए हमसे हैं अंतर्राष्ट्रीय मामलों के जानकार प्रबीर। तो यमन का जो हालिया घटनाक्रम है जिसमें हुती विद्रोहियों ने सऊदी अरब के दक्षिण प्रांत पर कब्जा कर लिया, तो इसका आप हालिया प्रभाव क्या देखते हैं?
देखिए, पहले तो इनको हुती विद्रोही नहीं कहना चाहिए। वहाँ सिविल वॉर है, एक पक्ष को Saudi Arabia समर्थन कर रहा है, एक पक्ष हुती लेड है, दूसरी शक्तियाँ भी है, हुती उसकी लीडरशिप में है। तो इसीलिए इसको कहना एक विद्रोही पक्ष है, एक सरकारी पक्ष होगा, ये एक्चुअली गलत है। और इसीलिए इसको दूसरे लोगों की भाषा में, जर्नलिस्ट जो चैनल्स हैं उनकी भाषा में इंटरनेशनली रिकग्नाइज्ड, वो नहीं कहते कि सरकार है, इंटरनेशनली रिकग्नाइज्ड गवर्नमेंट कहते हैं, ये एक्चुअली सरकार है नहीं, वो Saudi Arabia के पिट्टू सरकार है एक हिसाब से। तो ये जो आप कह रहे थे कि चार साल से चल रहा है, 2015 से Saudi Arabia का आक्रमण है, मर्सनरी ताकत उन्होंने इकट्ठा किया है और उनकी एयर शक्ति काफ़ी है क्योंकि बॉम्ब्स, हवाई जहाज़ वगैरह अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस से मिली हुई है, वो लगातार उस पर बमबारी करे जा रहे हैं। और वहाँ के जो जनता है वो बहुत बार सिर्फ इस पे इस पे गोली इसके ऊपर बमबारी के लिए मरे, सिर्फ यही बात नहीं है, स्कूल के बच्चे मरे हैं, अस्पताल के लोग मरे हैं, वॉर क्राइम्स इसकी घोषणा कर दी गई है कई बार, उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ा। अब जो है हुतीस की आक्रमण जब Saudi Arabia प्रॉपर पे होने लगा, पहले अरामको के रिफाइनरी पे जो हम चर्चा कर चुके हैं, अब जो है नजरान शहर के पास, नजरान प्रांत एक है उनका, और नजरान गवर्नेट जो उसको कहते हैं, और उसके अंदर यमन के बॉर्डर में Saudi Arabia के अंदर इन्होंने तीन ब्रिगेड Saudi Arabia के शिकस्त सिर्फ नहीं किया, इनको ज़्यादातर बंदी बना लिया है और बहुत सारे हथियार प्राप्त हुए हुए, हुतीस ने कब्जा कर लिया है और बहुत सारे गाड़ियों पे भी कब्जा कर लिया, आर्मर्ड व्हीकल्स है, ट्रक्स है, बहुत सारे ऐसे इन्होंने कब्जा किया है। और ये सब वीडियोस में है और वीडियोस से ये भी साबित होता है कि एक्चुअली सऊदी में अंद, के अंदर हुआ है, ये यमन में नहीं हुआ है। मतलब यमन की हुती जो है Saudi Arabia के, के ऊपर हमला कर रहे हैं इस वक्त। तो ये तो साफ है कि Saudi Arabia पहले जो स्थिति में थी जिस पे लग रहा था यमन पर कब्जा कर लेंगे उनकी पिट्टू सरकार के ज़रिए, और जो मर्सिनरी ट्रूप्स बाहर से थे जिस पे यूनाइटेड अरब एमिरेट्स की शिरकत भी थी, वो संभव नहीं है। यूनाइटेड अरब एमिरेट्स तो पहले ही आदन को लेके अलग हो गए हैं और उन, वो भी सऊदी अरब की पिट्टू सरकार के, हादी सरकार के खिलाफ संघर्ष कर रहे हैं। और इस वक्त हुती इस हादी सरकार, उस हादी के जो ट्रूप्स है उस पर हावी है। लगता है ये जो नजरान के पास जिनकी शिकस्त जो हुई है, सिर्फ सऊदी अरेबिया की ट्रूप्स ही नहीं थी, काफ़ी पैमाने पे यमनी ट्रूप्स थे जो हादी के साथ दे रहे थे। उन्होंने पहले हथियार घेर के हुतियों के साथ दिया है। इसके बाद सऊदी अरब के एयरफोर्स ने उस उन पर बमबारी की है। तो सिर्फ यही नहीं कि यमनी हुतियों पर बमबारी की है, इन्होंने जो सरेंडर ट्रूप्स है उनको भी उन्होंने बमबारी की, ये सोच के कि ये ज्वाइन ना कर ले उन हमारे खिलाफ, तो पहले ही मार देते हैं। तो तीन ब्रिगेड करीब 9000 से 15000 होता है, तो संख्या काफ़ी बड़ा है और वीडियो से लगता है काफ़ी बड़ा संघर्ष हुआ और जिस पे हुती जो काफ़ी काबिल है, माहिर है लड़ाई में, वो कहते अफगान पुश्तून की तरह ही ये इनकी लड़ाई करने की क्षमता है, वो भी पहाड़ों पे रहते हैं और ये पहाड़ी इलाका है। तो इसको देखते हुए सऊदी अरेबिया के पास बहुत वक्त नहीं है जब वो जब तक वो शांति ये हुतियों से बना सकते हैं। ये और चला तो सऊदी अरेबिया की जो ऑयल इंफ्रास्ट्रक्चर है उसमें नुकसान होने की संभावना है। और इन इलाकों पर हुतियों की पुरानी, यमन की पुरानी दावा है, ऐतिहासिक दावा है कि 30-40 की दशक में ये इनको उन्होंने कुछ चंद वर्ष वर्षों के लिए सऊदी अरेबिया को दिया था, इसीलिए इन पर उनकी हिस्टोरिकल क्लेम्स है। और अब जानते हैं कि ईस्टर्न सऊदी अरब में शिया काफ़ी संख्या में रहते हैं और वो शिया जो है काफ़ी असंतुष्ट है। उनकी एक बड़े इमाम को सऊदी अरेबिया ने मार डाला था और उसके बाद उनके जो तरीके, जो सऊदी अरब अरब की जो सरकार है, सरकार तो नहीं कहेंगे, रॉयल शासन जो है उनके साथ बड़े बुरे बर्ताव करते हैं, उनके पास अधिकार नहीं है, तो बहुत सारे चीज़ों से वह असंतुष्ट है और वो तेल पे बैठे हुए हैं। तो अगर वहाँ पर यमनी ट्रूप्स उस इस दिशा में बढ़ते हैं तो साउथ सऊदी अरेबिया के लिए शामत आ जाएगा। तो मेरे ख्याल से सऊदी इसके बाद जो एक अनऑफिशियल एक शांति के वातावरण बनाए रखे और आक्रमण नहीं किया, एयर अटैक्स नहीं किया, उससे लगता है कि सऊदी भी अब सोच रहे कैसे हूतियों से शांति किया जा सकता है। और इसीलिए मैं समझता हूँ हम कुछ ही दिनों में यमन में और सऊदियों के बीच में कुछ परिवर्तन देखेंगे और किसी ना किसी तरीके से एक वार्तालाप शुरू होगी, ये मुझे लगता है।
शुक्रिया पहले सुधारने के लिए उसे कि हुती विद्रोही वाली बात को आपने पूरा बताया, तो इससे बात तो स्पष्ट होती है कि सऊदी अरब के अंतर्गत अंदर मतलब शांति वाली स्थिति नहीं है, उसे पता है कि क्षति बहुत ज़्यादा हो रही है। तो जब ये क्षति बहुत ज़्यादा हो रही है तो वो किस तरीके से वहाँ के जो क्षेत्रीय क्षेत्रीय स्थितियाँ हैं उसको किस तरह से कंट्रोल में करे कि वह आगे बढ़ पाए या शांति का माहौल बना पाए?
हाँ, अभी तो Saudi Arabia कैसे पीछे हटे यही सवाल है क्योंकि वो तो दूसरे मुल्कों पर आक्रमण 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 करने की रवैया उन, अभी तक उनका है।
यही बात हाँ। जैसे हाँ।
पहली बात तो है कि ईरान से वो शांति की बातचीत लगता है शुरू किए हैं इराक को बीच पे रख के। इराक में एक सेक्शन शिया है बहुमत शियाओं की है और एक सेक्शन सुन्नी है। ये तो सेक्युलर देश था सादम के सद, सद्दाम हुसैन के ज़माने में पर अब जो है शिया सुन्नी डिवाइड अमेरिका वहाँ अमेरिकन्स वहाँ पैदा कर चुके हैं। पर इस वक्त दोनों इस तरह के शक्तियाँ सरकार में है तो वो कह रहे हैं हम आपके बीच में बीच बचाव कर सकते हैं। और लगता है सऊदी इन्हें कहा कि हमें ईरान के साथ हम समझौता करना करना चाहते हैं आप हमें मदद करें इस बात में लगता है। तो सऊदी ने कहा कि नहीं नहीं हमने ये बात नहीं कहा पर लगता है ये बात कहा है। और मोहम्मद बिन सलमान उनका जो क्राउन प्रिंस है जो एक्चुअली सरकार को चला रहे हैं वहाँ पर उन्होंने कहा है ईरान से जंग होने में बहुत क्षति पहुंचेगी पूरा रीजन को ये हम देश सिर्फ़ हमारे लिए नहीं दुनिया के लिए बहुत खतरनाक होगा। तो लग रहा है कि एक तरफ़ से कुछ पीस सिग्नल Saudi Arabia दे रहा है कि ईरान से किसी तरह क्षेत्रीय स्तर पे एक समझौते पे आए। उनको लगता है कि ये समझौते अगर ईरान के साथ आते हैं टेंशन ख़त्म कर सकते हैं तो हूथियों के साथ भी शांति संभव है क्योंकि हूथियों के पीछे वो समझते हैं कि ईरान का हाथ है। वाकई है एक हिसाब से ईरान उनको मदद किया है कि एटलीस्ट मिलिट्री वेपन्स के क्षेत्र में कम से कम नो how तो उनको दिया है तो साफ़ है। पर ये जो चीज़ है कि हुतियों से डायरेक्टली बात न करके Saudi Arabia कोशिश कर रहा है इराक के ज़रिए ईरान से बात करना ये देखना पड़ेगा कितना इसमें घुटना टेकने की बात है कितना सद्भाव इसमें वो बनाना सचमुच चाहते हैं क्या चाहते देखना पड़ेगा अब साफ़ नहीं है। पर एक बात तो है कि जो पहले रुख था ईरान पे आक्रमण करेंगे ईरान हमारे ऊपर हमला किया है अरामको पे हमला किया है अमेरिका और ये सब हमारे साथ मिल के हम उन पे हमला करेंगे ये सब बातें काफ़ी टोन डाउन है एक हिसाब से। और लग रहा है कि इनको नजरान के जंग के बाद इस बैटल के बाद उनको लग रहा है जी अगर इस चीज इस रास्ते पे ज़्यादा दिन चले तो उनकी अंदरूनी स्थिति भी बिगड़ जाएगी और उनकी ऑयल इंफ्रास्ट्रक्चर कभी भी हुती फिर आक्रमण करके विध्वस्त कर सकते हैं। तो उनको अपने लिए खतरा तो महसूस होने लगा है। तो ये एक बहुत बड़ी उपलब्धि होगी, सचमुच उनकी अकल में ये आए, और कितना अकल में आएगा नहीं आएगा जानते हैं। राजा रजवाड़े जो होते हैं ना, नवाब जो होते हैं ना, उनका अकल थोड़ा कम होता है, अकल से ज़्यादा पगड़ी होता है और चीज़ें होती है। तो इसीलिए कहाँ तक इनके दिमाग में आएगा ये तो देखनी पड़ेगी। पर दो मार तो बहुत ज़बरदस्त पड़ चुका है, एक अरामको पे और एक नजरान पे। इसके बाद शायद थोड़ी सी बुद्धि उनमें पैदा हो जाए, शायद शांति शांति की ओर बढ़े। और अगर ये बढ़ते हैं तो सबसे बड़ी बात उपलब्धि जो होगी कि रीजनल एक बातचीत शुरू होगा, कैसे शांति यहाँ स्थापित कर कर सकते हैं, पहली बार होगा। नहीं तो अमेरिका के बुला के बीच बिचाव करने के अलावा ये लोग और शांति की बात डायरेक्टली खुद अपने बीच में नहीं करते थे।
ये यही बात, यही अमेरिका को आप कह रहे हैं कि राजा रजवाड़े हैं, और राजा रजवाड़े पर शासन करने वाले वही पश्चिम के देश हैं जो पूरी दुनिया में रसूख रखते हैं और हर जगह हस्तक्षेप करते हैं।
तो इस पर एक बहुत परिवर्तन हो सकता
तो जब शांति का यह माहौल बनाने की कोशिश करेंगे और ये भी टकराएंगे, वैसे में आपको क्या लगता है जो पहले की भी स्थितियां बताते हैं कि हुई नहीं स्थितियां जैसे वो चाहते थे, जैसे अफगानिस्तान का, तो इस पर आपको क्या लगता है कैसे?
है। देखिए, सबसे बड़ी जो अमेरिका की प्रॉब्लम रही है कि ईरान को एकदम कोने में करके उसको दबा के उसको कोशिश यही था कि वो अपने सामने अपने सामने वो घुटने टेके, वो हुआ नहीं। ईरान ने घुटना नहीं टेका, सैंक्शंस के बावजूद खड़ा है। और ये तो ये संघर्ष ईरान का जो है अमेरिका के साथ, ये तो 40 साल का है, आज के तारीख में 40 साल का है, जब शाह वहाँ से गिरा दिया गया था। तो लग रहा है ये इस पूरे रीजन में अमेरिका का जो पहले कब्जा, पहले जितना कब्जा था वो कमज़ोर हो रहा है। नब्बे के दशक जब रशिया सोवियत यूनियन की वहाँ पर पतन हुई, सोशलिज्म नहीं रहा, इसके बाद रशिया इस इन जगहों से विड्रॉ कर चुका था, रशिया फिर सीरिया में वापस आ गया है। तो एक तरफ उनका कंपटीशन तो शुरू हुआ है, दूसरी तरफ यहाँ की जो रीजनल शक्तियाँ हैं इतने कमज़ोर नहीं है जो पहले थे, और ख़ास तौर से ईरान अस्सी मिलियन का पॉपुलेशन भी है। तो ये देखते हुए इस वक्त अमेरिका को भी लग रहा है कि हम जिस तरह से सोच रहे थे, जैसे सऊदी सोच रहा था हूतियों को घुटने टे, टेकने बाध्य करेंगे, उस तरह ये भी था कि ईरान का घुटना टे ईरान हमारे सामने घुटना टेक देगा, ये नहीं हो रहा है। हम इसको पहले भी बातचीत कर चुके, क्यों नहीं हो रहा है कि सामरिक शक्तियों की जो भारसाम्य है, जो इक्विलिब्रियम है, वो कैसे बदल रही है, खासतौर से ड्रोन, मिसाइल्स, इन सब चीज़ों की वजह से। तो ये सब देखते हुए लगता है कि रीजनल कोऑपरेशन के बाद फिर चल पड़ा। रशिया ये कह रही है कि रीजनल कलेक्टिव सिक्योरिटी और बढ़ना चाहिए। मेरे ख्याल से ये बातचीत का शुरुआत है। कब कितना दूर तक चलेगा, कैसे चलेगा, सीधे रास्ते में चलेगा, दो कदम आगे चलेगा, एक कदम पीछे हटेगा, देखने की बात है। पर मुझे लगता है कि सबके अंदर ये बुद्धि आ रही है, मार पड़ने, कुछ मार पड़ने के बाद, कुछ मार के पहले कि बातचीत आपस में होनी चाहिए। दूर से मुल्कों को बुला के अगर बुला के हम मध्यस्थता करना करवाना चाहते हैं, वो हमारे लिए अच्छा नहीं है। वो बंदर बांट की जो कहानी है फिर वही हो जाएगी।
शुक्रिया इस विषय पर हमसे बातचीत करने के लिए। प्रबीर ने एक बहुत अच्छी बात कही कि असंतुलन जो पूरी दुनिया में था वो अगर यमन के हमले से देखें तो वो संतुलन में बदलता हुआ दिख रहा है। शुक्रिया, आप देखते रहिए NewsClick.